ध्यान महिमा नास्ती ध्यानम समम तिर्थम ध्यान के समान कोई तिर्थ नहीं नास्ती ध्यानम समम दानम ध्यान के समान कोई दान नहीं नास्ती ध्यानम समम यग्यम ध्यान के समान कोई यग्ड नहीं नास्ती ध्यानम समम तपम ध्यान के समान कोई तप नहीं तस्मात ध्यानम समाचरेत अता हर रोज ध्यान करना ही चाहिए सुर्योदे से पहले उठकर अस्तनान आदी करके गर्म कम्मल अत्वा टाट का आसन विछा कर परमासन में बैठें अपने सामने भगवान अत्वा गूर्देव का स्रीचितर रखें धूप दीप अगरवती जलाएं फिर दोनों हादों को ग्यान मुद्रा में घुत्मों पर रखें थोरी देर तक स्रीचितर को देखते देखते प्राटक करें इसके बाद आखे बंद करके आग्या चक्र में उस स्रीचितर का ध्यान करें बाद में गहरा स्वांस लेकर थोरी देर अंदर रोके रखें फिर हर्यों का दिर उचान करते हुए स्वांस को धीरे धीरे बाहर चोड़ें स्वांस को भीतर लेते से मन में भावना करें मैं सदगुन भक्ती निरोगता माधुर आनंद को अपने भीतर भर रहा हूँ और स्वांस को बाहर चोड़ते से मैं ऐसी भावना करें मैं दुख चिंता रोक भै को अपने भीतर से बाहर निकाल रहा हूँ इस परकार साथ बार करें ध्यान करने के बाद पांच-साथ मिनट सांत भाव से बैठे रहे हैं इससे मन सांत रहता है एकालता अस्प्रण सक्ति पढ़ती है बुद्धि सुस्व होती है सरीर निरोग रहता है परम सांती का अन्भव होता है और परमात्मा सर्दगुरु के साथ मांसिक सम्मन अस्थापित किया जा सकता है हमारे सरीर में साथ योगित चक्रा इस तोस सरीर में ये चक्र समान आखों से दिखाई नहीं देते हैं क्योंकि ये सुच्छों सरीर में होते हैं परतेक आसन करते इसमें उससे सम्मंदित केंदर का ध्यान करने से चमतकारिक लाव होता है हरी ओम हरी ओम